इस सेशन में हम दिशाओं के बारे में हम जानेंगे जानेंगे, दिशाओं के बारे में पढ़ेंगे। दिशाएँ बहुत ही महत्वपूर्ण है। बिना दिशाओं के आप वास्तु नहीं कर सकते। वास्तु का अर्थ दिशाएँ होती है, इसीलिए दिशाओं की कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग बहुत आवश्यक है। ठीक है, अब हम अपना सेशन शुरू करते हैं। दूसरा सेशन, फर्स्ट सेशन था उसमें हम वास्तु के बारे में जानते हैं। सेकंड सेशन में वास्तु कैसे करते हैं इसके बारे में पढ़ते हैं। इसमें हम पढ़ते हैं दिशाओं के बारे में, डायरेक्शंस के बारे में और जोन्स के बारे में। हम जोन्स के बारे में जानेंगे, जोन्स क्या होता है। तो डायरेक्शंस वास्तु के प्राण हैं। बिना डायरेक्शन के आप वास्तु कर ही नहीं सकते। किसी भी जगह पे आप चले गए हैं, कहीं पर भी हैं, जब तक आपको पता नहीं है आप दिशाएँ किधर किधर कहाँ कहाँ पर है आप नहीं जानते। और दिशाएँ हर स्थान पे अलग अलग हो सकती है, यानी कहीं पूरब कहीं और हो सकता है, कहीं स्थान पे पूरब, यानी कि जहाँ पे आप सोच रहे हैं कि पूरब यहाँ पे होना चाहिए वहाँ पे नहीं भी हो सकता है। इसलिए हमें दिशाओं के बारे में अच्छे से जानकारी चाहिए। सबसे पहले हम दिशाओं के बारे में जानेंगे। देखिए, हमारे भारतीय जो सनातन हिंदू परंपरा है उसमें आरंभिक समय में दस दिशाओं की कल्पना की गई है। दस दिक्पाल कहे गए हैं, दस दिशाएँ कही गई हैं। ठीक, तो हम दिशाओं को बड़े बेसिक से समझेंगे क्योंकि बिना दिशाओं के आप वास्तु कर ही नहीं सकते। चार दिशाएँ सबसे सबसे बेसिक है, उसको बोलते हैं कार्डिनल, सबसे महत्वपूर्ण चार दिशाएँ जिसके बारे में हर कोई जानता है, वो है east, south, west, north, west, हाँ नॉर्थ ही है, ठीक है। ये चार दिशाएँ मानी गई हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पहली बात, इसके बारे में हर कोई जानता है चार दिशाओं का। देखिए इनके बारे में इंपॉर्टेंट क्या है, हर दिशा दूसरे से नब्बे डिग्री के कोण पे है, यानी कि तीन सौ साठ डिग्री का जो है उसको बांट दिया गया नब्बे डिग्री में और चार दिशाएँ हो गई। यहाँ पे भी नॉर्थ से ईस्ट की दूरी नब्बे डिग्री है, ईस्ट से साउथ की दूरी दूरी नब्बे डिग्री है, साउथ से वेस्ट की दूरी नब्बे डिग्री और वेस्ट से नॉर्थ की डिग्री का जो डिफरेंस है वो नाइन्टी डिग्री है। देखिए हमारे ऋषियों ने पूरब शब्द कहा। पूर्व का अर्थ क्या होता है? पहले। संस्कृत में पूर्व का अर्थ होता है पहले, यानी कि जहां पे सूर्य सबसे पहले दिखता है, यानी कि नाम में ही अर्थ छुपा हुआ है। पूर्व यानी कि जहां पे सूर्य सबसे पहले है, ठीक। अच्छा, जहां पे अगर देखिए अभी आप जहां पर भी हैं, आपके सामने अगर पूरब है तो उसके दाहिने तरफ दक्षिण होगा, है ना। दक्षिण का अर्थ है दाहिना, दक्षिण का अर्थ होता है दाहिना, यानी कि पूरब से दाहिने ओर। आप अगर जहां पे भी खड़े हैं, सामने अगर पूरब है तो उसके दाएं तरफ साउथ होगा, दक्षिण होगा, ठीक। और उत्तर यानी बाएं तरफ, यानी कि अगर पूरब की तरफ खड़े हो जाइए, अगर मुख कर लीजिए आप अगर जहां भी हैं, और प्रैक्टिकली देखिए अगर आपके सामने पूरब है तो आपके दाहिने हाथ की तरफ साउथ होगा, दक्षिण होगा, और बाएं हाथ की तरफ उत्तर होगा। और दक्षिण का अर्थ होता है दाहिना और उत्तर का अर्थ होता है बायां, यानी कि यहाँ पे भी स्पष्ट है। और पश्चिम का अर्थ होता है बाद में।
पश्चिम का यानी कि सूर्य जहाँ पे बाद में जाता है, यानी जहाँ पे अस्त होता है, तो इन चार दिशाओं के नामों में भी उनके अर्थ छुपे हुए हैं। हाँ, बीच में क्या डिस्टर्ब हुई थी प्रीतम जी? शायद आप कुछ सुन नहीं पाए। मैं कह रहा था मुख्य रूप से चार दिशाएं होती हैं, चार दिशाएं, पूरब, दक्षिण, पश्चिम और उत्तर। सारे दिशाएं एक दूसरे से नब्बे डिग्री के डिस्टेंस पे हैं। तीसरा, इन दिशाओं के नाम में ही इनका अर्थ छुपा हुआ है। पूर्व का मतलब जहाँ पे सूर्य सबसे पहले जाए, पश्चिम का मतलब जहाँ पे सूर्य सबसे बाद में जाए, बाद में, क्योंकि पश्चिम पश्चात का होता है तो बाद में, उसके पश्चात यानी उसके बाद में घटना हुई। दक्षिण का मतलब होता है दाहिने तरफ, राइट साइड, और नॉर्थ का मतलब होता है बाएं तरफ, उत्तर यानी कि बाएं तरफ। तो इन दिशाओं में ही नाम है, यह है चार दिशाएं, ठीक। उसके बाद क्योंकि ये नब्बे नब्बे डिग्री पे है और बहुत ही दूर दूर फैले हुए हैं, यानी कि नॉर्थ से ईस्ट का डिस्टेंस बहुत अधिक है, ईस्ट से साउथ का डिस्टेंस बहुत अधिक है, नब्बे डिग्री का डिफरेंस बहुत अधिक होता है। तो उसके बाद ऋषियों ने क्या किया, उन्होंने कहा कि चार कोण भी लेंगे, यानी कि चार एंगल। उन्होंने क्या किया, नॉर्थ या ईस्ट के बीचों बीच एक कोण ले लिया है ना, और ईस्ट और साउथ के बीच में भी एक कोण ले लिया, फिर एक साउथ और वेस्ट के भी, भी एक कोण आ गया, और नॉर्थ और वेस्ट के भी, भी एक कोण आ गया। यानी कि उन्होंने कहा कि इनको चार कोण का, इसको हो गया हमारा, ये हो गया हमारा साउथ ईस्ट, ये हो गया हमारा साउथ वेस्ट, ये हो गया हमारा नॉर्थ वेस्ट, और एक हमारा नॉर्थ ईस्ट। यानी कि चार दिशाएं हो गई और चार कोण हो गए। और दिशाओं के बीच में डिफरेंस है 90 डिग्री, और एक दिशा एक कोण के बीच में क्या कितना डिफरेंस है, 45 डिग्री का। यहाँ पे अगर आप आ, करेंगे, यहाँ पे इनके बीच में कोई डिफरेंस है तो 45 डिग्री का डिफरेंस है। नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच में, नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट के बीच में 45 डिग्री का डिफरेंस है, इसके बीच में 45 डिग्री का डिफरेंस है। यानी कि देख रहे हैं, अगर हम सीधे सीधे कर रहे हैं तो दिशाएं बन रही है और दिशाओं के बीचों बीच में कोण बन रहे हैं। तो हमारे पास कितने हो गए, चार दिशाएं और चार कोण, इनकी संख्या आठ हो गई। और दो और दिशाओं को माना गया, एक है आकाश और पाताल, यानी कि जहां पर आप खड़े हैं उसके ऊपर और उसके जस्ट नीचे, पैरों के नीचे, तो दो दिशा यहाँ भी ली गई। तो चार दिशा, चार कोण और दो आकाश पाताल, दस दिशाएं मिल गई। और यहाँ से हमारे सभ्यता में दस दिशाओं का कंसेप्ट आया। दिशाएं कितनी है, दस। कौन कौन? ये चार दिशा, चार कोण और ये ऊपर नीचे, ठीक। अच्छा, जो कोण है इनके भी स्पेसिफिक नाम है। जैसे अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, साउथ ईस्ट का नाम है अग्निकोण, जो साउथ ईस्ट है इसका नाम है अग्निकोण। जो साउथ वेस्ट है इसका नाम है नैऋत्य कोण, नॉर्थ वेस्ट का नाम है वायव्य, और नॉर्थ ईस्ट का नाम है ईशान। और आकाश और पताल, ये हो गई हमारी आ, दस दिशाएँ, जिसमें आकाश पताल तो ऊपर नीचे है, तो इसको हम वास्तव में गणना नहीं करते। अगर आप देखेंगे बेसिक वास्तु में सबसे जो हर कोई करता है, गाँव में भी कहीं पे भी, उसमें इन आठ दिशाओं की चर्चा होती है। जो चार दिशा चार कोण है, आठ की चर्चा होती है। कैसे वो लोग क्या करते हैं, किसी भी घर को मान लीजिए कि एक प्लॉट है या कोई घर ही है, तो उसको बोलते हैं थ्री बाय थ्री का ग्रिड, यानी कि तीन बटे तीन का ग्रिड में इसको बांट लेते हैं। कैसे? यानी कि तीन यहाँ से रेखा खींचे, इसको कहा उन्होंने ये हो गया हमारा नॉर्थ ईस्ट हो गया, इसको उन्होंने कहा नॉर्थ ईस्ट, इन्होंने कहा कि ये ईस्ट है, ये साउथ ईस्ट है, ये साउथ हो गया, ये साउथ वेस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ वेस्ट हो गया, ये नॉर्थ हो गया। ये हो गई आठ दिशाएँ। और बीच में कहा उन्होंने ब्रह्म स्थान है, ब्रह्म स्थान, बी एस यानी ब्रह्मस्थान। इस ग्रिड को आप बना लीजिएगा, बस कॉपी का पेन है तो इसको, क्योंकि आप बहुत अधिक देखेंगे कि बहुत सारे लोग इसी ग्रिड पे काम करते हैं, यानी कोई भी प्लॉट को उन्होंने थ्री बाई थ्री के ग्रिड में बांट लेते हैं। यानी कि यहाँ पे मान लीजिए, ये मान लीजिए तीस फीट है, इधर का जो डिफरेंस है ये तीस फीट है और इधर का भी तीस फीट है। तो उन्होंने क्या किया, हर दस फीट पे एक लाइन खींच लिया यहाँ पे, यानी कि दस फीट पे ये रेखा खींच ली, दस फीट पे रेखा खींच ली, फिर यहाँ पे दस फीट पे खींचा, दस फीट पे खींचा, यानी कि उसको तीन तीन भागों में बांट लिया। और जो यहाँ पर आया तो उन्होंने उसको नॉर्थ बोल दिया, यहाँ पे आया तो नॉर्थ ईस्ट बोल दिया, यहाँ पे ईस्ट बोल दिया। तो इन जो ये जो दिशाएँ हैं इसी पे उन्होंने काम कर लिया। अधिकांश वास्तु वाले यही करते हैं, इसलिए आपको पता होना चाहिए। और बीच का स्थान ब्रह्मस्थान है, यानी कि जो घर के बीच का स्थान है उसको बोलते हैं ब्रह्मस्थान, यानी कि जहाँ से सारी ऊर्जा आरंभ होती है। हम पढ़ेंगे आगे ब्रह्मस्थान क्या होता है। तो ये, ये हो गए थ्री बाई थ्री का ग्रिड, ये आपको जानना चाहिए। इसको हम, मैं बोलता हूँ कि रूडिमेंट्री वास्तु, बहुत बेसिक वास्तु, जिसमें आ, कुछ अच्छा किया, बहुत ही आसान है ये, ये वाला वास्तु जो है बहुत ही आसान है। लेकिन हम क्या करेंगे, हम इसको फॉलो नहीं करते, क्योंकि हम कुछ अलग ढंग से वास्तु करते हैं, हम बिल्कुल ही साइंटिफिक ढंग से वास्तु करते हैं, इसलिए हम इसको बहुत ही मोटा मोटी मोटा वा-, वास्तु करने के लिए करते हैं। यानी कि मान लीजिए ऐसे साइड पे गए जहाँ पे आपके पास कोई टूल नहीं है, ढंग से पता नहीं दिशाएं कहाँ पे है, तो इसका प्रयोग आप वहाँ पे कर सकते हैं। हम, हमने एक नया ही प्रयोग किया है। हमने क्या किया कि हमने कहा कि ये वाला हम जो इसको बोलते हैं कि लीनियर ग्रिडिंग, यानी कि बस हमने लंबाई क-, खींची और हमने ग्रिड बना दिया और उसको बता दिया नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट कर दिया। हम, हम क्या कर, हमने कहा, कहा, हमने क्या कहा कि हमने कहा कि दिशाएं एंगुलर होती हैं। नब्बे डिग्री का मतलब नब्बे डिग्री का कोण होता है, ना कि कोई और चीजें होती है। तो हमने क्या किया, कोई भी प्लॉट है, मान लीजिए कोई भी प्लॉट यहाँ पर आ रहा है, तो हमने उसका, हमने कहा कि इसकी हम रेडियल ग्रिडिंग करेंगे, यानी कि हम ऐसा करेंगे, यानी ठीक, यानी ये तो हमारा ब्रह्मस्थान हो गया बीच वाला, यानी कि ये, ये जो बीच का स्थान हो गया हमारा वो ब्रह्मस्थान हो गया, ठीक। और यहाँ से हम कोण में करेंगे, जैसे अगर इधर हमारा नॉर्थ हो रहा है, यहाँ पे हमारा ईस्ट हो रहा है, यहाँ पे हमारा वेस्ट हो रहा है, यहाँ पे हमारा सॉरी ये नॉर्थ ईस्ट साउथ और वेस्ट हो रहा है, ठीक। तो देख रहे हैं ना, अब हमारी रेडियल, इसके बारे में हम अभी पढ़ते हैं, रेडियल ग्रिडिंग हो गई, यानी कि हम जब भी करेंगे ऐसे करेंगे। अभी हम पढ़ते हैं हमें कैसे करना है, यानी कि अब हमारे लिए क्या हो गया, अगर हम नॉर्थ इधर लेते हैं, मान लीजिए नॉर्थ इधर हो गया, साउथ इधर हो गया, ईस्ट हो गया, वेस्ट हो गया, ठीक है। तो अब हमारे लिए नॉर्थ ईस्ट ये जगह हो गई, हमारे लिए नॉर्थ ईस्ट ये, यानी कि यहाँ से आ रहा है, ये हम एंगल से ले रहे हैं। समझ में आ जाएगा अभी दो मिनट में, हम जब हम कुछ नया हम सोचते हैं। इसमें क्या था, यानी कि नॉर्थ ईस्ट यहाँ था, देख रहे हैं ना, पहले नॉर्थ ईस्ट ये निकल के आ रहा था यहाँ पे चौकोर, है ना, नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे पहले चौकोर था, यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे ये जोन निकल के आ रहा है नॉर्थ ईस्ट, ये वाला है ना, देख रहे हैं ना। तो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट कम है घर के सेंटर के पास, देख रहे हैं ना, यहाँ पे अधिक है, यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के पास अधिक जगह है, इसके बाद कम जगह है। अभी हम इसको और पढ़ेंगे, मैं आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ कि कैसे हम अलग करते हैं वास्तु, कैसे हमें अलग करना है, हमें एंगुलर डिस्टेंस लेना है। अभी मैं एक और स्क्रीन शेयर करता हूँ तो आपको और समझ में आएगा। ये हमारा <clears throat> थ्री बाई थ्री का ग्रिड है, जहाँ पे नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है, और ये नॉर्थ ईस्ट है, साउथ ईस्ट है, ये चीज़ें हो गई। ये पेपर पे ऐसे दिखते हैं, अगर ए फोर का पेपर लेते हैं थ्री बाई थ्री का, तो नॉर्थ वेस्ट ऐसे दिखेगा, ऐसे ऐसे ईस्ट, चार दिशा चार कोण ऐसे दिखेगा आपको। हम उससे एक स्टेप और गए, इससे हम एक स्टेप और गए, हमने कहा कि हम सोलह दिशाओं पे चर्चा करेंगे। अगर हमें अच्छे से वास्तु करना है तो विश्वकर्म प्रकाश नाम का एक ग्रंथ है वास्तु का, बहुत प्रमाणिक ग्रंथ है, उसमें सोलह दिशाओं की चर्चा की गई है। और जब हमारे सर ने, गुरुजी ने इन सोलह सोलह दिशा,
सर ग्रंथ का नाम क्या बताया आपने?
विश्वकर्म प्रकाश
ओके।
ज्योतिष का एक बहुत बड़ा ग्रंथ है, आ, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें ज्योतिष का भी दिया हुआ, वास्तु का भी दिया हुआ है। तो हमें उस ग्रंथ में सर ने देखा कि सोलह प्रकार की दिशाओं का वर्णन किया हुआ, सोलह जोन्स का वर्णन किया हुआ है। तो जब उन्होंने सोलह दिशाएं वास्तु में लेकर आए, वास्तु पहले से एक नॉर्मल विद्या से बहुत बड़ी विद्या हो गई, यानी कि यानी कि मोटा मोटी वास्तु से अब बहुत स्पेसिफिक वास्तु हो गया। पहले वास्तु क्या था, ग्रिड में मोटा मोटी हो रहा है, चीजें यहाँ पे है मोटा मोटी। अब वास्तु क्या हो गया, एक तो हमने क्या किया कि रेडियल कर दिया, यानी कि कोण के आधार पे कर दिया। दूसरा, हमने सोलह दिशाएं ले ली और जब हमने सोलह दिशाएं लगाया तो वास्तु सक्सेसफुल होने लगा। और आप देखिएगा, आप स्वयं लगा के देखिएगा, पता चलेगा वास्तु कितना एक्यूरेट है, कितना अमेजिंग विद्या है। अभी हम इन सोलह दिशाओं के बारे में जानकारी लेते हैं, कैसे कहाँ से आ गई है। जैसे ये है ना, जैसे यहाँ पे देखिए वास्तु कहाँ हमें करना है, किसी न किसी प्लॉट पे।
वास्तु के लिए प्लॉट तो चाहिए ना। उसके बाद हमें मान लीजिए ये प्लॉट है तो हमें सबसे पहले क्या क्या है, चार दिशाएँ मार्क कर ली हमने। जब भी हम वास्तु करेंगे तो सबसे पहले हमारा काम है देखना पूरब कहाँ है, पश्चिम कहाँ है। जब हम ये पता चल जाएगा उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। जब तक हमें कंफर्म नहीं पता है कि पूरब कहाँ है, उत्तर कहाँ है, दक्षिण कहाँ है, पश्चिम कहाँ है, हम कोई वास्तु नहीं कर सकते। तो मान लीजिए यहाँ पे इस हमारा ये नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ये हमारा ईस्ट हो गया और ये हमारा वेस्ट हो गया। हमें चार दिशाएं पता चल गई। उसके बाद हमें क्या करना है अगला स्टेप, चार कोनों का पता करना है, यानी कि north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट। जब तक हमें दिशाओं के बारे में पता नहीं चलेगा हम वास्तु नहीं करेंगे। सदा ध्यान रखना है। हमें कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे देख के कुछ भी बोल देते हैं, ऐसा नहीं करना है। हमें कंफर्म पता है कि अरे नॉर्थ यही है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अगर हमें पता नहीं चल रहा तो हमें पता करने का प्रयास करना चाहिए। तो हमने अगला स्टेप क्या है आपका, हमें कोण मार्क करने हैं। नॉर्थ ईस्ट हो गया कोण, ये साउथ ईस्ट हो गया और ये साउथ वेस्ट हो गया और ये नॉर्थ वेस्ट हो गया। यहाँ तक सारे करते हैं, यहाँ तक जितने भी वास्तु वाले हैं इतना तक पहुँचते हैं ये लोग। हमने क्या किया, हमने कहा कि जो दिशा और कोण है उसके बीच में भी एक दिशाएँ होती है। यानी हमने कहा कि ये जो नॉर्थ और ये नॉर्थ ईस्ट तो है ही, लेकिन नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच में भी एक दिशा होती है, नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट के बीच में भी एक दिशा है, ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में भी एक दिशा होती है, साउथ ईस्ट और साउथ के बीच में भी एक दिशा है। जैसे ऐसे, इसको ब्लू में मार्क कर देता हूँ, इसके बीच में भी एक दिशा है, इसके बीच में भी एक दिशा है और इसके बीच में भी एक दिशा है। देख रहे हैं ना कितने हो गए टोटल, सोलह हो गए, यानी कि चार दिशा हो गए, चार कोण हो गए। और इसको क्या बोलेंगे, सब डायरेक्शन बोल सकते हैं या दिशा बोल सकते हैं, क्योंकि अब इस पे हम प्रभाव इसी पे काम करते हैं तो हम कहते हैं कि सोलह दिशाएं पे काम करते हैं हम। जैसे अब हम इसको क्या बोलेंगे, एक नई दिशा जो बन के आई तो हमने हम इसको क्या नाम देंगे,
N N E.
हाँ राइट। क्यों? <clears throat> जब भी हम एक नई दिशा आई तो हमने क्या किया, सबसे पहले जिस दिशा से बन रहा है उसको हमने लिखा और जिस कोण से बन रहा है कोण को बाद में लिखते हैं, यानी कि जो मुख्य दिशा है उसको पहले लिखा और जो कोण है उसको बाद में लिखा। तो मुख्य दिशा किससे बन रही है, ये नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट से बन रहा है, तो नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, इसको हम बोलेंगे नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, है ना, उसको लिखेंगे एन एन ई, तो हो गया हमारा नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, यानी कि नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच का, बीच वाली दिशा है। इसको है हम बोलेंगे ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, है ना, ईस्ट क्योंकि मुख्य दिशा है और नॉर्थ ईस्ट कोण है तो इसको हमने कहा ईस्ट। इसको लिख लीजिए, बहुत ही आवश्यक है दिशाओं के बारे, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, ठीक। और ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच की जो दिशा है वो है east south east, east south east, east south east, और साउथ और साउथ ईस्ट के बीच है साउथ साउथ ईस्ट, और साउथ और साउथ वेस्ट के बीच की दिशा है साउथ साउथ वेस्ट, और वेस्ट और साउथ वेस्ट के बीच में दिशा है वेस्ट साउथ वेस्ट, और वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच में दिशा है west north west, north north west हो गया ये।
यानी कि अब हमारे पास सोलह दिशाएँ आ गई और हम वास्तु इस पे करेंगे और हमारा वास्तु एक्यूरेट आएगा और हमारे पास पहले से कई गुना अधिक टूल आ गए हमारे पास। देखिएगा, इस चार दिन के बाद ही, चार क्लासेस के बाद ही आपका कॉन्फिडेंस पहले से अधिक बढ़ जाए, हो जाएगा। ये समझ में आ गया? इसमें कहीं पे भी कुछ समझ नहीं आ रहा है तो पूछ लीजिए, क्योंकि इसी पे सब कुछ आधारित है। मेन यही है ज्ञान। आपको नाम याद रखना है आपको। ये आपने लिख लिया है सोलह प्रकार का, आप मुझे सब एक बार अनम्यूट करके बोल दीजिए हाँ कुछ समझ में कि उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे।
हाँ सर लिख लिया है।
जी सर मैंने लिख लिया।
हाँ नहीं, मैं राज़ी एक और है, उनसे पूछ रहा हूँ।
Okay okay.
अच्छा माना ये दिशाएँ क्या है? लाइन हो गई ना? देख रहे हैं, लाइन है ये, नॉर्थ की लाइन है, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट की लाइन है ये, नॉर्थ ईस्ट की लाइन है, ठीक है। आप मान लीजिए किसी के घर पे वास्तु करने गए तो आपने कहा कि ये सामान उत्तर में रखा हुआ है। आप क्या देखोगे कि इसी लाइन पे रखा हुआ है, उसी को देख रहे हो? सामान तो यहाँ भी हो सकता है ना, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है सामान। इसी लाइन पे होना आवश्यक तो नहीं है ना, लाइन पे होना आवश्यक नहीं है। तो हमने क्या किया, एक और चीज हमने इसमें ऐड किया है, वो क्या है? वो है जोन। क्योंकि दिशाएँ क्या है, लाइन है दिशाएँ, जैसे ये नॉर्थ दिशा है तो नॉर्थ की लाइन हो गई। उसके बाद हमने कहा कि जोन भी होता है, यानी कि जो नॉर्थ की लाइन है इसके दोनों तरफ, ये दिख रहा है स्क्रीन मेरा, ठीक है, हाँ।
हाँ सर।
तो मैंने कहा ये नॉर्थ की लाइन है, ठीक। तो हमने कहा कि एक नॉर्थ दिशा है, फिर हमने एक और नया इन्वेंशन किया, हमने कहा कि एक नॉर्थ जोन भी है, यानी इस लाइन के, क्योंकि लाइन तो है ना, क्योंकि हमें नॉर्थ का एरिया भी चाहिए ना कि नॉर्थ एग्जैक्टली कहाँ कहाँ है, कहाँ पे सामान रख सकूँ ताकि वास्तु कर पाऊँ। अगर हमें एग्जैक्ट पता है कि नॉर्थ यहाँ से यहाँ तक है तो हम उस पर वास्तु कर पाएंगे। अगर हमें पता ही नहीं है कि नॉर्थ का कहाँ से शुरू हो रहा है, कहाँ से समाप्त हो रहा है, तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमने एक नया टर्म दिया, वो है जोन। तो हमने कहा कि जो नॉर्थ की लाइन है इसके दोनों तरफ का जो एरिया है, ये वाला, ये और ये, ये मिलके अब ये नॉर्थ जोन बन गए, यानी कि नॉर्थ लाइन के दोनों तरफ ये जो एरिया, यानी कि आधा जो, यानी कि नॉर्थ और नॉर्थ और वेस्ट के बीच का जो एरिया है, हम आधा आधा सीधे से डिवाइड कर दिया तो नॉर्थ का एरिया मिल गया, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका, यहाँ से यहाँ से ये सारा नॉर्थ का एरिया है। देख रहे हैं पिज्जा की स्लाइस की तरह आ रहा है, यानी कि जो ब्रह्म स्थान है हमारे यहाँ पे, जो हमारा ये ब्रह्म स्थान है, तो ब्रह्मस्थान के पास कम है और ब्रह्मस्थान से ऊपर जितना ही ये बाउंड्री की तरफ जाते हैं इसका एरिया बदल रहा है, यानी कि हमारे लिए नॉर्थ जोन, नॉर्थ का एरिया इतना हो गया। अब हमारे लिए नॉर्थ ये है। जब भी हम वास्तव में नॉर्थ बोलेंगे तो हमारे मतलब क्या है, ये वाला पार्ट इतना, ये वाला है ना। अगर नॉर्थ में कोई प्रॉब्लम है तो हम बोलेंगे, अगर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है तो हम बोलेंगे यहाँ मान लीजिए किचन है तो हम बोलेंगे नॉर्थ में किचन है, कहीं पे भी, यानी कि इस पूरे एरिया में कहीं पे भी है कि ये कोई भी सामान, तो हम बोलेंगे नॉर्थ में।
नॉर्थ जोन बोलेंगे, नॉर्थ में है, ठीक है। ऐसा ही देखिए ईस्ट में, ईस्ट कैसे मानेंगे, ईस्ट की, ईस्ट की जो डायरेक्शन लाइन है, देख रहे हैं, पूरब की जो दिशा की रेखा है, इसके दोनों तरफ का आधा भाग हम लेंगे यहाँ से, तो हमें ईस्ट जोन निकल के आ जाएगा, ईस्ट जोन निकल के हमें आ जाएगा। तो ये हमारा इतना ईस्ट जोन हो गया, ठीक। तो हम जब भी हम वास्तव में बोलेंगे ईस्ट, तो हमारा मतलब ये है, ये पूरे एरिया से है और हम इस पे काम करेंगे। अगर इस पे किचन आ गया, टॉयलेट आ गया, तो हम क्या बोलेंगे, ईस्ट में मान लीजिए टॉयलेट यहाँ पे आ गया, तो हम बोलेंगे ईस्ट में टॉयलेट है, टॉयलेट यहाँ पे आ गया तो ईस्ट में बोलेंगे, यहाँ पे बेडरूम आ गया तो बोलेंगे ईस्ट में ही है। ये लाइन जो है ईस्ट डायरेक्शन की लाइन है, समझ रहे हैं ना, ये पूरब की लाइन है ये, और ये क्या है, पूरब का क्षेत्र है, पूरब का एरिया है। ये जानना बहुत आवश्यक है। जब तक हम इसको नहीं जानेंगे डायरेक्शन की लाइन क्या है और जोन क्या है, हम वास्तु नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ें क्लियर हो गई, क्योंकि अब हमारा नॉर्थ का मतलब ये हो गया। वैसे ही वेस्ट में देखिए, वेस्ट का मतलब ये हो गया हमारा, ये वाला पार्ट है, ये वाला, ये हमारा नॉर्थ वेस्ट हो गया। जब भी हम अगर वास्तव में वेस्ट बोलेंगे, इसका अर्थ ये है इतना बड़ा एरिया, और जो कि ब्रह्मस्थान पे वेस्ट थोड़ा कम है, देख रहे हैं ना, वेस्ट के पास कम हिस्सा है ब्रह्मस्थान में, आगे जाके ये बढ़ रहा है। और बाउंड्री पे, यानी घर का जो बाउंड्री होता है वहां पे जितनी भी दिशाएं हैं सबका जो एरिया है वो बढ़ रहा है। क्लियर है। वैसे ही देखिए साउथ का निकालते, साउथ का भी साउथ जोन जो है हमारा साउथ, वो यहाँ आएगा, ठीक। यानी कि अब हमारे लिए साउथ ये है। जब भी हम वास्तु बोलेंगे साउथ, तो साउथ का मतलब क्या हो गया पता होना चाहिए ना, साउथ का मतलब क्या है। तो हमारे लिए साउथ का मतलब ये है, ये एरिया साउथ जोन, हमें इस पे वास्तु करना है। और आपको अगर आप देखेंगे ऐसे दिखेगा, मैं आपको एक और स्क्रीन दिखाता हूँ, ये ऐसे दिखेगा जब आप रेडियल करेंगे, ये ऐसे दिख रहे हैं ना, सबका जोन डिवाइडेड है। जैसे नॉर्थ है तो नॉर्थ दिख रहे हैं ना, यहाँ ये, ये जो नॉर्थ की रेखा है और ये नॉर्थ का जोन हो गया है। वैसे ही नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट का इतना जोन है, इतना नॉर्थ ईस्ट का इतना जोन है, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट का इतना जोन है, इत, इत, इतना ईस्ट हो गया। अब हम ईस्ट, ईस्ट का मतलब सिर्फ ये रेखा नहीं है, अब हमारे पास ईस्ट का मतलब ये हो गया। जब हम वास्तु में काम करेंगे तो इसका मतलब जो है, यानी कि पिज्जा आपने देखा हुआ होगा, पिज्जा खाया हुआ होगा, पिज्जा में स्लाइसेस कैसे होती है, किनारे पे बड़ी होती है और वो बीच में होता है ना, तो बिल्कुल पिज्जा की स्लाइसेस का ध्यान रखिए।
हाँ सर ऐसे ही होती है। हाँ।
वैसे ही और एक कितने हैं उसमें, आ सोलह प्रकार, इसमें सोलह प्रकार के स्लाइसेस है। पिज्जा में कितनी होती है, चार होती है, छह होती है, है ना।
हाँ हाँ हाँ।
और वास्तव में कितनी है, सोलह स्लाइसेस है, और सोलह स्लाइसेस पे काम करने हैं, सोलह स्लाइसेस, सोलह स्लाइसेस पे हमें आ, काम करने हैं। और एक बात और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है कि सोलह स्लाइसेस का एट्रीब्यूट अलग अलग है, हर का गुण अलग अलग, यानी कि जो नॉर्थ की स्लाइस में जो स्वाद है वो ईस्ट की स्लाइस में नहीं है, जो साउथ के स्लाइस में स्वाद है वेस्ट की स्लाइस में नहीं है। यानी वेस्ट का अपना एक स्वाद, साउथ का एक अपना स्वाद है, ईस्ट का एक अपना स्वाद है, नॉर्थ का अपना स्वाद है, किसी का स्वाद किसी से मैच नहीं होता। यानी कि सोलह प्रकार के स्लाइसेस है, हमें पता होना चाहिए कि प्रॉब्लम क्या है, कहाँ पे है, किस स्लाइस में क्या है।
है ना, एग्जैक्ट क्या है तो हमें पता चल जाएगा। बहुत ही ईजी है, इतना समझ में आ गया, कोई कंफ्यूजन, कोई क्वेश्चन, कुछ?
नहीं सर, समझ में आ गया।
अब हम जानेंगे इनके एट्रीब्यूट क्या है। नॉर्थ का क्या एट्रीब्यूट है, नॉर्थ और ईस्ट का क्या एट्रीब्यूट है, यहाँ से क्या मिलता है, ये दिशा क्या है?
जी मेरा एक मेरा मेरा एक मेरा एक क्वेश्चन है छोटा सा आ, कि जो ये जो साउथ जोन या फिर नॉर्थ जोन बना है ना तो दोनों साइड पे जो येलो लाइन है मतलब वो मतलब आ, कोई दो दो जो एंगल एंगल के बीच का जो आधा आधा हिस्सा है क्या?
हाँ बोलिए। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जैसे है ना, देखिए ये जो साउथ का जो है ना रेखा है, देख रहे हैं ना साउथ का रेखा, तो दोनों की तरफ आधा आधा, यानी कि देखिए ये बना साउथ साउथ वेस्ट इतना एरिया है, ठीक है, तो इस, इस जो भी एरिया है इसका आधा आधा मिल गया, आधा साउथ को मिल गया है ना, और आधा साउथ साउथ वेस्ट को मिल गया।
ओके। हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म, ओके ओके दोनों साइड।
यानी कि देखिए आप, आपको और दिखाता हूँ, जैसे ये है यहाँ पे इसका बना यहाँ पे साउथ साउथ वेस्ट और ये है ना ये वाला एरिया देख रहे हैं, यानी कि जो ये बना हमारे पास है, हाँ ये तो आधा इसको मिल गया और आधा इसको मिल गया, है ना।
अच्छा हाँ ये इधर का था। तो ये साउथ साउथ वेस्ट हो
यानी जो भी रेखा है, यानी कि देख रहे हैं जो डायरेक्शन लाइन है, जैसे साउथ की लाइन है, ये साउथ की लाइन है, तो इस लाइन के यानी कि इसको बोलते हैं सवा ग्यारह डिग्री का जोन।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पे सवा ग्यारह डिग्री इधर हो गया, सवा ग्यारह डिग्री इधर हो गया, यानी कि एक जोन जो है वो साढ़े बाईस डिग्री का होता है, है ना।
ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री डिग्री साढ़े बाईस डिग्री हाँ।
एक जोन साढ़े बाईस डिग्री का है, तो साढ़े बाईस डिग्री में उसके दाएँ तरफ सवा ग्यारह डिग्री और दाएँ तरफ यानी कि लेफ्ट में सवा ग्यारह डिग्री और राइट में सवा ग्यारह डिग्री जाएँगे तो हमें वो हमारा जोन मिल जाएगा।
ओके ओके। और ये जो दोनों का जो दोनों हाफ है जो सौ ग्यारह का जो हाफ है दोनों में कोई अंतर है क्या दो, या फिर दोनों स्लाइसेस है?
नहीं नहीं, दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों के एट्रीब्यूट वही है, यानी कि ये कुल, हाँ ये साउथ ही बना रहे हैं, है ना, ये साउथ का जोन है, ये साउथ का बना रहे हैं, और यहाँ पे जो, जो एट्रीब्यूट इसका है, इसका एट्रीब्यूट भी इसका है, जो इसका है इसका भी इसका है, यानी कि पूरा का पूरा जोन का एट्रीब्यूट एक ही है, ठीक।
अच्छा दोनों का सेम ही है। अच्छा अच्छा। ओके। हम्म हम्म।
लेकिन देख रहे हैं यहीं पे एट्रीब्यूट अगर यहाँ पे आ गया तो एट्रीब्यूट बदल गया, क्योंकि ये साउथ साउथ ईस्ट में आ गया, देख रहे हैं ना, ये साउथ साउथ ईस्ट में आ गया तो इसका एट्रीब्यूट बदल गया यहाँ पे, है ना।
ओके ओके। जी। ओके ओके हाँ हाँ समझ गया।
तो यानी कि जब जो एट्रीब्यूट इसका है, एट्रीब्यूट इसका भी है, जो इसका है इसका भी है, यानी कि ये पूरे जो स्लाइस है वो एक प्रकार का ही स्वाद है, कहीं कोई डिफरेंस नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जैसे ही दूसरा स्लाइस है उसमें बिल्कुल बदल रहा है, चीजें बदल रही हैं, सब कुछ बदल रहा है,
हम्म हम्म, जी समझ गया।
ठीक है, है ना, सीधे बदल रही है, और सबका अपना अपना एट्रीब्यूट, उसको एट्रीब्यूट को हम जल्दी से ये समझ लेते हैं, बहुत ही आसान है। हम जब भी आराम करते हैं तो हमारा जो बिगिनिंग डायरेक्शन है वह नॉर्थ ईस्ट, जब भी हम आराम करेंगे तो नॉर्थ ईस्ट से आराम करते हैं। All 16 Vastu zones have their permanent attributes that should be memorized. यानी कि नॉर्थ ईस्ट का जो गुण होगा, एट्रीब्यूट है, जो दिल्ली में है वही मुंबई में होगा, वही न्यूयॉर्क में होगा, वही लंदन में होगा, कहीं कोई डिफरेंस नहीं है। हर स्थान पे नॉर्थ ईस्ट का मतलब वही होगा, उसका अर्थ ठीक है, सीधे सीधे वही होगा। तो नॉर्थ ईस्ट में हमें जो दो चीजें देखनी है, आप छोटे छोटे लेके चलेंगे, सबसे आवश्यक है। पहला नॉर्थ ईस्ट क्लैरिटी, जो नॉर्थ ईस्ट के एट्रीब्यूट है क्लैरिटी, यानी कि मेंटल क्लैरिटी। नॉर्थ ईस्ट में अगर आपका अच्छा है तो आपको पता है क्या करना है, क्या सही है क्या गलत है।
और शांति, ध्यान, आप ध्यान कर पाते हैं, अगर आपका ध्यान लगता है, आप विचलित नहीं होते, तो नॉर्थ ईस्ट के जो एट्रीब्यूट है क्लैरिटी और मेडिटेशन, आप इसको विजडम भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं। विजडम मतलब क्या ठीक है क्या ठीक नहीं, ये भी आपकी पहचान है। कोई व्यक्ति जो कंफ्यूजन में रहता है, गलत निर्णय लेता है, उसका नॉर्थ ईस्ट खराब होगा पक्का। और नॉर्थ ईस्ट पूरे वास्तु का सबसे इंपॉर्टेंट जोन है, सबसे इंपॉर्टेंट जोन है। अच्छा, इस नॉर्थ ईस्ट के, यानी कि उसी के जस्ट पास में है जो east north east, fun enjoyment यानी मस्ती का जोन है ये, यानी कि आपके घर का हर एक स्लाइस आपके लाइफ का कोई ना कोई पार्ट इंडिकेट करता है, यानी आपका घर आपकी लाइफ बिल्कुल ज्वाइंट है। और घर का ये जो स्लाइस है ईस्ट नॉर्थ ईस्ट आपके फन एंजॉयमेंट को डिनोट करता है, यानी चेहरे पे मस्ती, खुशी, बाहर जाके खाना खाना, नाचना गाना, यानी लाइफ एंजॉय करना, ये दिखाता है। अगर ये इस जोन में खराबी है तो आप लाइफ एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, आप बढ़िया से बस बस जिए जा रहे हैं, मस्ती नहीं है आपका। East north east fun enjoyment. East है कनेक्शन, आपका जो सोशल कनेक्शन है, कितने दोस्त हैं, कि लोगों से मिलना जुलना है, ये ईस्ट से आता है। राजनीति, पॉलिटिक्स ईस्ट से आती है। ये साउथ ईस्ट, ये चर्निंग यानी दिमाग में कुछ ना कुछ घूमते रहना, एंग्जाइटी, जल्दी से घबरा जाना, ये सब इस साउथ ईस्ट से, यानी कि नेगेटिव जोन है ये। अगर इसमें यहाँ पे सोएंगे इस दिशा में तो आपके मन में कुछ ना कुछ चलता रहेगा और परेशान रहेंगे ऐसे ही बिना काम के। साउथ ईस्ट ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, कैश लिक्विडिटी, सीधे सीधे कैश दिखाता है, अगर हाथ में कितना पैसा है साउथ ईस्ट को देख के जान सकते हैं। कैश लिक्विडिटी का मतलब हाथ में कितना पैसा है, कितना खर्च करने के लिए कितना पैसा है, तो यह है south east cash liquidity. South south east power confidence, यानी व्यक्ति में कितना बल है, कितना कॉन्फिडेंस है, कितने कॉन्फिडेंटली लोगों से बातचीत कर सकता है, ये साउथ साउथ ईस्ट। अगर व्यक्ति को इंटरव्यू देने में प्रॉब्लम आती है तो यहाँ ये जोन आप देखेंगे, ये जोन को ठीक कर देंगे तो इंटरव्यू में घबराएगा नहीं, वो उसको आंसर कर देगा। साउथ हमारा है फेम रिलैक्सेशन, फेम रिलैक्सेशन यानी कि प्रसिद्धि और आराम, निद्रा, नींद का जोन है साउथ। स्लीप का भी लिख सकते हैं, relaxation sleep. South south west एक और नेगेटिव जोन है, डिस्पोजल वेस्टेज, यानी फालतू का जोन है ये, फालतू की चीज़ें जो खराब चीज़ें हैं उसका जोन है। हम अगले कक्षा में इनके बारे में और भी पढ़ेंगे, अब सिर्फ कीवर्ड नोट कर रहे हैं। साउथ वेस्ट है स्किल रिलेशनशिप, यानी संबंधों का जोन है, पति पत्नी के बीच में, घर वालों के बीच में संबंध अगर ये खराब है तो पति पत्नी में नहीं बन रही है, इस जोन को हम ठीक कर देंगे, पति पत्नी में बनने लगेगी, पहले से बेहतर हो जाएगा उनका संबंध। ये फाइल को मैं एक ग्रुप बना के मैं डाल दूंगा, आप वहाँ से भी आप, आप उठा सकते हो। अभी एक घंटे में मैं बना के भेज दूंगा, आप ज्वाइन कर लेना, और ये फाइल में डाल दूंगा तो आप उसको पिक कर लेना। West south west, वेस्ट साउथ वेस्ट ये आपके एजुकेशन और सेविंग्स का है, यानी अगर घर में बचत हो रही है तो ये जोन ठीक है, अगर बच्चे पढ़ रहे हैं तो ये जोन बढ़िया है, अगर ये बच्चे पढ़ नहीं रहे, ये जोन खराब है आपका, इस जोन में ठीक कर देंगे तो पढ़ने लगेंगे।
जी सर ज़रूर।
सिंपल सा फंडा, वेस्ट साउथ वेस्ट आपके एजुकेशन और सेविंग्स को डिनोट करता है। वेस्ट गेन्स और प्रॉफिट, यानी कितना लाभ होगा कितना हानि होगा, ये वेस्ट दिखाता है, वेस्ट गेन्स एंड गेन्स और प्रॉफिट। वेस्ट नॉर्थ वेस्ट ये डिप्रेशन को दिखाता है, लो मूड को दिखाता है, यानी कोई भी घर के वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में लंबे समय तक कोई महिला सो रही है, पुरुष हो रहा है, तो पक्का डिप्रेशन में चला जाएगा।
वो उसके मूड का उतार चढ़ाव आएगा।
सर ये भी एक नेगेटिव जोन है ना?
तो नेगेटिव जोन है ना, क्योंकि डिप्रेशन तो नेगेटिव एक्टिविटी है। नॉर्थ वेस्ट पॉजिटिव जोन है, बैंकिंग और सपोर्ट को दिखाता है, यानी जब आपको आपको जब समस्या में होते हो तो कोई सपोर्ट करता है तो ये दिखाता है north west. North north west sex attraction का जोन है, यानी कि ये मैरिड लोगों के लिए है, सेक्स अट्रैक्शन का जोन है। नॉर्थ मनी अपॉर्चुनिटी का जोन है, जहाँ पे आपको नया नौकरी, नया पैसा ये आपको चाहिए। और हमारा north north east health immunity का जोन है, ठीक है। अच्छा, हम सेशन समाप्त कर रहे हैं अभी कुछ ये, और फिर हम मंडे को इसी टाइम पे आएंगे दो बज के दस मिनट।